के अंदर मैं आपको सिल्वर माइक्रो के ऊपर एक स्ट्रेटजी लेके आया। सिल्वर माइक्रो के ऊपर आपको ये स्ट्रेटजी लाने का मेरा मकसद क्या है वो भी मैं बताना चाहता हूँ। देखो, बहुत से लोग कमोडिटी में ट्रेडिंग करते हैं, लेकिन कमोडिटी में ट्रेडिंग करके और ख़ास करके इंट्राडे से पैसे कमाना सबके बस की बात नहीं है। सब लोग आज के डेट में इंट्राडे से प्रॉफिट में नहीं है। वो 90% लोग आज इंट्राडे में लॉस में है। लॉस से वो थक चुके हैं, उनके बड़े-बड़े लॉस हो चुके हैं। मैंने इन एन एवरेज मान के चलता हूँ 2 से 3 लाख एवरेज आज के डेट में नॉर्मल लोगों का हाई है कमोडिटीज़ के अंदर, ओके। और आज के डेट में देखो कमोडिटीज़ के अंदर बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट भी है, उसके हिसाब से प्रॉफिट भी है। मैं ये नहीं बोलूँगा कि प्रॉफिट में नहीं है, बहुत से लोग प्रॉफिट में भी होंगे। जो लोग प्रॉफिट में हैं उनको ये वीडियो देखने की जरूरत नहीं है। आप अपना स्ट्रैटेजी में जो प्रॉफिट गेन कर रहे हो कमोडिटीज़ में वो कंटिन्यू करिए, लेकिन जो लॉस में है और उनको एकदम सिंपल 20 से लेकर तीस हज़ार रुपये वीकली कमाना है, वो ये वीडियो सेफ साइड जो कैसे कमाना चाहते हैं कमोडिटीज़ से, तो ये वीडियो आपको काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। मैं स्ट्रैटेजी बता रहा हूँ, ये स्ट्रैटेजी होल्डिंग बेस रहेगा, यहाँ पे कोई भी इंट्राडे का स्ट्रैटेजी नहीं है ये। और होल्डिंग में भी आपको सेफ इन्वेस्टमेंट करना है, मतलब यहाँ पे 100% प्रॉफिट होगा ही होगा, लॉस का आपको कोई चांस ही नहीं है, ठीक है। तो इस स्ट्रैटेजी के साथ आप बिल्कुल फॉलो कर सकते हो, लेकिन आपको कुछ रूल को फॉलो करना पड़ेगा। देखो यहाँ पे आपको कैपिटल कितना लगेगा वो भी मैं बताना चाहता हूँ। यहाँ पे मैंने कैपिटल एग्रीगेट पकड़ा है 3 लाख रुपये, क्योंकि कमोडिटीज वोलेटिलिटी रहता है और आप होल्डिंग बेस काम कर रहे हो, तो यहाँ पे आपके पास थोड़ी सी कैपिटल होनी चाहिए। 3 लाख का कैपिटल कोई ज़्यादा नहीं होता, इन एन एवरेज 3 लाख पकड़ लेते हैं, मैं 3 लाख पकड़ लेता हूँ, लेकिन आप 4 लाख के साथ जाओगे तो बहुत ही अच्छा हो जाएगा, क्योंकि इसमें अंदर अच्छा प्रॉफिट निकाल सकते हो। तो 3 लाख में के साथ चलते हैं। यहाँ पे आपको क्या करना है, सिल्वर माइक्रो के ऊपर ट्रेडिंग करना है। सिल्वर माइक्रो सबको पता ही होगा, मैं यहाँ पे मिनी की बात नहीं कर रहा हूँ ना मैं मेगा की बात कर रहा हूँ। सिल्वर माइक्रो के अंदर जो करंट माह का जो कॉन्ट्रैक्ट चलता है उसके ऊपर आपको ट्रेडिंग नहीं करना है, ना इन्वेस्टमेंट करना है। आपको नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट में आपको ट्रेडिंग एंड इन्वेस्टमेंट करना है। मान के चलो अभी फरवरी का कॉन्ट्रैक्ट चल रहा है, तो आपको फरवरी के साथ नहीं चलना है, आपको अप्रैल के साथ चल सकते हो, या अप्रैल के साथ साथ नहीं चल सकते हो तो आपके पास जून के भी कॉन्ट्रैक्ट अवेलेबल है, उसमें भी आप कर सकते हो। लेकिन जून के सभी ट्रेडिंग करने के लिए देते नहीं है, तो आप अप्रैल के साथ चलिए, अप्रैल में वॉल्यूम भी अच्छा मिलेगा और वोलेटिलिटी भी अच्छा मिलेगा और प्राइस एक्शन भी अच्छा मिलेगा। तो यहाँ पे मैंने अभी लेटेस्ट माह जो कॉन्ट्रैक्ट चल रहा है फरवरी का, उसको नहीं लेते, अब अप्रैल को लेते हैं। तो मैं मान के चलता हूँ एक वीक में आपको सिल्वर माइक्रो का कितना मूवमेंट देता है। एक वीक में मैं एवरेज पकड़ लेता हूँ तीन हज़ार पॉइंट, तीन हज़ार पॉइंट के आसपास यहाँ पे मूवमेंट करता ही करता है। 2000 पॉइंट का भी करता है कभी-कभी, या 4000 भी, लेकिन यहाँ पे मैं एग्रीगेट पकड़ लेता हूँ 3000 का, ठीक है। तो 3000 पॉइंट को हमको मूवमेंट को पकड़ना है। तो 3000 पॉइंट को मूवमेंट को कैसे पकड़ना है, आपको मैं सिंपल स्ट्रेटेजी बताता हूँ। यहाँ पे आपको क्या करना है, वीकली बेस के ऊपर एनालिसिस रहेगा, यहाँ पे मंथली बेस के ऊपर, यहाँ पे वीकली बेस के ऊपर एनालिसिस रहेगा, जो आप वीकली में अच्छा खासा कैपिटल गेन कर सकते हो। यहाँ पे मैंने पहले ही बता दिया, यहाँ पे एक सेफ साइड रहेगा। बहुत लोगों को मुझे कमेंट्स में आएंगे, बोला ये स्ट्रेटेजी कैसे बनाई आपने, ये बनाया वो बनाया, कुछ तो प्रॉफिट हो नहीं रहा है। देखो आपको ट्रेडिंग सही से करना नहीं आता तो आपको कभी ज़िंदगी में प्रॉफिट होगा भी नहीं है, और आप सेफ साइड इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो थोड़ा सा आपको रिटर्न भी कम मिलेंगे, लेकिन सेफ साइड आपको हमेशा पैसा बनेगा।
आप ट्रेडिंग करते हो, ठीक है, तो आप ट्रेडिंग में क्या होता है, बहुत सारे आपका ग्रेड फेयर्स आते रहते हैं, आपका लॉस भी होता है। मान के चलो आपने आज एक हज़ार रुपये कमाया तो अगले दिन आपने एक हज़ार रुपये कमाया, फिर दूसरे दिन एक हज़ार रुपये कमाया, फिर तीसरे दिन दो हज़ार रुपये कमाया, फिर चौथे दिन आपने दो हज़ार का लॉस किया, तो आपको ओवरऑल में क्या मिला, कुछ भी नहीं मिला। मंथ में रिजल्ट देखोगे इंट्राडे से तो आपको नेगेटिव में ही मिलेगा, क्योंकि क्या होता है, एक दिन प्रॉफिट होता है, दूसरे दिन लॉस होता है। ओवरऑल आपके टो-, टोटल बाईस ट्रेडिंग सेशन रहते हैं, जिसमें से बीस ट्रेडिंग सेशन होते हैं, दो हॉलीडे भी रहती है। तो यहाँ पे एवरेज मान के चलो बीस ट्रेडिंग सेशन में आपके दस दिन तो ऐसे होंगे जिस दिन प्रॉफिट होगा, दस दिन होगा जिस दिन लॉस होगा, या दस दिन के अंदर आठ दिन भी लॉस हुआ तो उसमें बड़े बड़े लॉस होंगे। आपने प्रॉफिट बुक नहीं किया होगा या जल्दी निकल गए होंगे, छोटे छोटे स्टॉप लॉस लिए होंगे या बड़े बड़े स्टॉप लॉस लिए होंगे, टारगेट छोटे लिए होंगे। तो बहुत सारा मैटर यहाँ पे करता है इंट्राडे के लिए। और इंट्राडे में आप बिजी भी रहना पड़ेगा, कंटिन्यू आपको मॉनिटर भी करना पड़ेगा और आपको ट्रेडिंग भी करना पड़ेगा। तो इतना झंझट लगाने से अच्छा है कि आप सिल्वर माइक्रो में, आप सिल्वर माइक्रो में एकदम सेफ इन्वेस्टमेंट करिए, आपको बिल्कुल सेफ इन्वेस्टमेंट रहेगा। तो यहाँ पे मैं बताना चाहता हूँ सिल्वर माइक्रो के लिए कितना आपको मार्जिन लगता है। आज के डेट में देखोगे तो सात हज़ार के आसपास एक लॉट लेने के लिए मार्जिन लगता है, लेकिन यहाँ पे मैं तीन हज़ार के मार्जिन एक्स्ट्रा पकड़ के चलता हूँ। तो यहाँ पे आपको मान के चलता हूँ एक लॉट लेने के लिए आपको दस हज़ार रुपये लग रहे हैं। आपके पास कैपिटल कितनी है, तीन लाख के आपके पास कैपिटल है। तो आपको इनिशियली मान के चलो आज के डेट में पैंसठ हज़ार के आसपास सिल्वर माइक्रो चल रहा है, ठीक है। तो आपको पैंसठ हज़ार के आसपास है तो एक लॉट आपको पैंसठ हज़ार पे उठा लेना है। सेकंड लॉट आपने क्या करना है, पाँच सौ पॉइंट पे गिरावट पे नीचे वाले पाँच सौ पॉइंट गिरावट आएगी तो चौंसठ हज़ार पाँच सौ पे एक लॉट उठा लेना। नेक्स्ट आपको चौंसठ हज़ार पे एक लॉट उठा लेना है। तो आपके पास कितने लॉट हो गए यहाँ पे, पाँच सौ पाँच सौ पॉइंट के गिरावट पे आपको एक एक लॉट उठाना है। तो फर्स्ट में आपने पैंसठ हज़ार पे एक लॉट उठाया, चौंसठ हज़ार पाँच सौ पे एक लॉट उठाया, चौंसठ पे आपने एक लॉट उठाया। तो उसके बाद क्या होगा, आपके पास जो पैंसठ हज़ार का जो फर्स्ट लॉट लिया, उसके बाद सेकंड लॉट आपने चौंसठ हज़ार पाँच सौ पे लिया, या आपने थर्ड लॉट यहाँ पे चौंसठ हज़ार के आसपास लिया, ठीक है। तो राउंड फिगर में लेना ताकि आपको याद रहे किसने, तो राउंड फिगर में लेना ताकि आपको ये याद रहे कि आपने कौन से भाव पे लिया है। नेक्स्ट क्या हो सकता है, तीन लॉट आपके हो गए, तीन लॉट पाँच सौ पाँच सौ पॉइंट के गिरावट पे आपने तीन लॉट बाई किया। एक तो दो ही प्रोबेबिलिटी हो सकता है यहाँ पे, या मार्केट यहाँ से और नीचे आ जाए या मार्केट यहाँ से ऊपर की तरफ जाए। तो आपको क्या करना है, जो चौंसठ हज़ार पे आपने जो सबसे वाला नीचे वाला लिया उसको आपको पाँच सौ पॉइंट जैसे ऊपर जाता है वहाँ पे आपको प्रॉफिट बुक कर लेना है, समझ गए। यहाँ से आपको प्रॉफिट बुक कर लेना है। मान के चलो आपने सबसे नीचे वाला लॉट चौंसठ हज़ार पे लिया, वो आपको चौंसठ हज़ार पाँच सौ पे प्रॉफिट बुक कर लेना है। आपने चौंसठ हज़ार पे लिया, उसको आपको प्रॉफिट बुक करना है चौंसठ हज़ार पाँच सौ पे। नेक्स्ट आपने चौंसठ हज़ार पाँच सौ पे जो लिया था उसको आपको प्रॉफिट बुक करना है पैंसठ हज़ार पे। तो हो सके सिल्वर एक दिन में एक हज़ार पॉइंट के मूवमेंट करता है, तो एक ही दिन के अंदर आपको पाँच सौ पाँच सौ पॉइंट के हज़ार हज़ार पॉइंट का डिफरेंस का जो प्रॉफिट था वो मिल गया। तो इन एन एवरेज आप एक हज़ार का प्रॉफिट एक दिन में निकाल लिया। एक हो सकता है आपने सबसे पहले पैंसठ हज़ार का लिया, फिर आपने चौंसठ हज़ार पाँच सौ का लिया, फिर यहाँ पे चौंसठ हज़ार का लिया। तो हो सके किसी दिन आपका ये वाला भी ना निकले, ये वाला भी ना निकले और ये वाला निकल जाए, तो ये दो ना निकले तो कोई बात नहीं, होल्ड करिए। उसके बाद ये निकल गया ना, तो आपके पास कितने बचे, दो लॉट बच गए, ठीक है। तो दो लॉट बचने के बाद क्या करना है, नेक्स्ट आपको यहाँ से ये मार्केट ऊपर की तरफ ना जाके नीचे आ जाए, तो आपने चौंसठ हज़ार तो चौंसठ हज़ार पाँच सौ पे आपने प्रॉफिट बुक किया।
तो हो सके मार्केट यहाँ से फिर चौंसठ हज़ार आ गया, तो चौंसठ हज़ार पे क्या करना है, फिर एक लॉट ऐड कर लेना है, समझ गए। एक लॉट ऐड किया तो मार्केट यहाँ से आपके पास फिर तीन लॉट हो गए। पहले आपने पैंसठ हज़ार पे बाई किया था पहला लॉट, फिर आपने चौंसठ हज़ार पाँच सौ पे बाई किया, फिर आपने यहाँ पे चौंसठ हज़ार पे बाई किया। तो यहाँ से तो आपने पैंसठ हज़ार चौंसठ हज़ार का जो बाई किया था उसमें तो आपने एक बार प्रॉफिट बुक किया, ओके। तो यहाँ से आपको कितने का प्रॉफिट मिला, पाँच सौ पॉइंट का, यहाँ पे पाँच सौ रुपीज़ का प्रॉफिट मिल गया। उसके बाद फिर ये मार्केट यहाँ ऊपर ना जाके फिर नीचे आया तो एक लॉट और बाई किया तो आपके पास कितने हो गए, तीन लॉट हो गए। तीन लॉट होने के बाद फिर मार्केट चौंसठ हज़ार से नीचे आ गया, तिरसठ हज़ार पाँच सौ आ गया। तिरसठ हज़ार पाँच सौ के बाद फिर मार्केट तिरसठ हज़ार तक आ गया। तो यहाँ पे आपके तीन लाख हो गए, ये चौथा लॉट और ये पाँच लाख, पाँच लाख हो गए। पाँच लाख के लिए आपकी कितनी पचास हज़ार की इन्वेस्टमेंट क्या होगी, ब्लॉक हो गई। तो मार्केट के अंदर तो ऐसे कभी नहीं होगा कि अभी चौंसठ पहले पैंसठ हज़ार पे लिया था, उसके बाद मार्केट तिरसठ हज़ार तक आया, फिर मार्केट क्या करेगा, रिट्रेस जरूर करता है। ऐसे सारे के सारे लॉट तो आपके निकलेंगे नहीं, मार्केट हमेशा रिट्रेस करने के लिए जाएगा। तो तिरसठ हज़ार का मान के चलो यहाँ से लिया, वो तिरसठ हज़ार की जगह तिरसठ हज़ार पाँच सौ गया, तो यहाँ से आपका एक लॉट निकल गया। तो यहाँ पे भी आपको पाँच सौ रुपये का प्रॉफिट हुआ। उसके बाद यहाँ से मार्केट चौंसठ हज़ार तक गया, तो वहाँ पे भी आपको एक लॉट निकल गया, तो आपके तीन लॉट फंस गए, ठीक है। तो तीन लॉट फंसने के बाद वो कैसे निकलेंगे वो भी बताऊंगा। देखो मान के चलो आपके पास कोई बिजनेस है, कोई भी बिजनेस हो सकता है, मैं रिटेल बिजनेस समझता हूँ, एक एक कपड़े की दुकान है, ठीक है। तो कपड़े की दुकान के साथ मैं आपको एग्जांपल देना चाहता हूँ। तो आपने एक माल लेके आया, उसके अंदर कोई साड़ी होगी आपके पास बेचने के लिए लाए होंगे, कोई कपड़े, कोई सलवार सूट लाए होंगे। तो एक दिन के अंदर सारा माल आप मार्केट के अंदर नहीं एग्जिट कर सकते। मान के चलो एक दिन में आपने कोई साड़ी सेल किया, आपके पास साड़ी सौ साड़ी है, ठीक है, सौ साड़ी है मार्केट के बिजनेस के अंदर कर रहे हो, तो सौ के सौ तो आपके एक दिन में बेचेगी नहीं। तो जो जो आप प्रॉफिट में मिलते हो, जो जो अच्छे भाव पे बिक रही है उसको ही आप बेचते हो ना। ऐसे तो नहीं कि लॉस नहीं कि आपने साड़ी जो बिजनेस का स्टार्ट किया तो एक ही दिन के अंदर सौ साड़ी लाया और सौ की सौ आपने बेच दिया, ऐसा कभी नहीं होगा। सौ लाया, उसमें से आपके पहले दिन दस बिक गई, फिर दस दूसरे दिन बीस बिक गई, तीसरे दिन तीस बिक गई। तो ऐसे करते करते आप बेचते जाते हो और नया माल खरीदते जाते हो। बिजनेस कोई भी बिजनेस हो, आज के डेट में जितने भी बिजनेस होंगे आज के डेट में, आप कोई भी बिजनेस उठा के देख लो, कभी एक दिन के अंदर सारा माल नहीं बिकता। ये प्रैक्टिकल समझो आप, ये प्रैक्टिकल समझोगे तभी आप बिजनेस के अंदर एंट्री जैसे करते हो ना, सेम यही सिल्वर समझ लेना, ये भी आपका एक बिजनेस है और इसको आपको बिजनेस की तरह समझ के आपको प्रॉफिट गेन करना है। रही बात यहाँ पे याद करने की, आपको यहाँ पे हमेशा नोट करके रखना पड़ेगा कि मैंने कौन से भाव पे कौन सा लिया, क्योंकि क्या होता है मार्केट के अंदर यहाँ पे एवरेज करता रहता है, मार्केट यहाँ पे एवरेज करता रहता है। तो मान के चलो आपने पैंसठ हज़ार के भाव पे जो इनिशियली लिया था और तिरसठ हज़ार के भाव पे लिया था, तो मार्केट यहाँ पे एवरेज करेगा, आपको याद ही नहीं रहेगा कि मैंने कौन से भाव पे लिया है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, हमेशा जो भाव पे लेते हो उसको नोट करके रखो, एक डायरी ले लो, डायरी पे पक्का ले लेना, क्योंकि डायरी के बिना यहाँ पे आपको पता नहीं चलेगा।
आपको है उसको हमेशा डायरी में नोट करके रखो। जो पैंसठ हज़ार पे लिया है उसको भी नोट करके रखो, जो आपके ब्लॉक बड़े पड़े हैं, जो ब्लॉक है उसको भी नोट करके रखो। तो हमेशा नोट करके रखना। आप कोई भी बिजनेस करते हो उसमें भी आप नोट करके रखते हो ना कि मुझे आज ये माल बेचा है तो अगले माल को मुझे डिमांड देना है, या उस माल को मुझे ऑर्डर देना है, या उस माल को मैंने बेचा है, या वो माल ज़्यादा खरीद रहे लोग तो उसमें आपको एक्स्ट्रा ऑर्डर देना है, उसकी डिमांड ज़्यादा है, तो वो चीज़ करते हो आप बिजनेस के अंदर। सेम आपको सिल्वर के अंदर भी ये आपको नोट करके रखना पड़ेगा। ऐसा कभी नहीं होगा कि आपने बस आ गए और तुक्के के अंदर कोई भी माल उठा लिया और आपको प्रॉफिट स्टार्ट होगा, ऐसा कभी नहीं होता है। ऑलरेडी आप लॉस में हो और लॉस होने के बाद आप एक भी ये काम सही से नहीं कर सकते तो आप प्रॉफिट गेन नहीं कर सकते हो। मार्केट के अंदर आपको यहाँ पे पूरा हिसाब रखना पड़ेगा कि मैंने कितना प्रॉफिट यहाँ से बुक किया, दो हज़ार बुक किया, तीन हज़ार बुक किया, सब नोट करके रखिए, तब यहाँ से आपको प्रॉफिट मिलेगा। श्योर शॉट में प्रॉफिट मिलेगा, यहाँ पे लॉस का कोई चांस है ही नहीं। तो आपने पैंसठ हज़ार के भाव पे जो सबसे टॉप पे लिया है वहाँ तक मार्केट नहीं जाता है तो उसको आपको कॉस्ट टू कॉस्ट एग्जिट करना है। कॉस्ट टू कॉस्ट क्यों एग्जिट करना है मैं वो भी बताना चाहता हूँ। कॉस्ट टू कॉस्ट इसलिए एग्जिट करना है क्योंकि ऑलरेडी आपने जो नीचे वाले लॉट है उसमें आपने प्रॉफिट बुक कर चुके हैं, तो जो टॉप पे फंसे उनको रहने दो, आपको नहीं मिल रहा है ना प्रॉफिट, एग्जिट कर लो, कोई बात नहीं। मार्केट के अंदर एग्जिट करना भी जरूरी है, हर लॉट में आपको प्रॉफिट मिलना जरूरी नहीं है। आप अपना सिचुएशन देख लेना। देखो हम मार्केट के अंदर और बिजनेस के अंदर क्या करते हैं, हम देखते हैं ना कि ये माल नहीं बिक रहा है, मान के चलो कोई माल आपका, जैसे कोई आपने मान के चलो साड़ी आपका बिजनेस है, कोई साड़ी का बिजनेस है और ये साड़ी नहीं बिक रही, तो आप क्या करते हो, उस साड़ी को कम से कम रेट में बेचना चाहते हो। लेकिन ऐसा नहीं होता कि लॉस में बेचोगे, लॉस में कोई नहीं धंधा करता। तो जैसे आप मान के चलो कोई बिजनेस के अंदर लॉस में माल नहीं बेचते लेकिन उसका ट्रेंड चेंज होता है, तो आप भी क्या करते हो, उसको माल को जल्दी से जल्दी निकाल के अपना पैसा खाली करना चाहते हो और खाली करने के बाद अपना पैसा फिर नया माल भरने की कोशिश करते हो जो ट्रेंड में चल रहा है। ओके, तो जैसे ट्रेंड में चल रहा है वैसे आप माल भरने की कोशिश करते हो। सेम आपको सिल्वर माइक्रो के ऊपर भी करना है। सिल्वर माइक्रो के ऊपर जो आपके टॉप पे जो आपके फंसे पड़े हैं उनको आपको कॉस्ट टू कॉस्ट एग्जिट करने की कोशिश करना है, समझ गए। ये आपको नोट करना है। आप उसके भी चक्कर में रहोगे, मिलेगा प्रॉफिट मिल सकता है, लेकिन आपके डिपेंड ऊपर करता है कि मार्केट कैसा है। कभी कभी सिल्वर क्या होता है, बहुत दिन तक साइडवे रेंज में ट्रेड करता है, तो आपको हो सके छोटे छोटे प्रॉफिट मिलेंगे। आपको छोटे छोटे मूवमेंट पाँच सौ पाँच सौ पॉइंट के मूवमेंट पकड़ोगे तो बहुत अच्छा मुनाफा होगा, कोई रिस्क नहीं। यहाँ पे आप रिस्क रिवार्ड बिल्कुल फ्री है और यहाँ पे आपको लॉस होने का कोई चांस ही नहीं है। प्रॉफिट आपको मिलेगा, हमेशा प्रॉफिट मिलेगा, लेकिन प्रॉफिट को आपको नोट करके रखना पड़ेगा डायरी के अंदर। कैसे नोट करोगे वो भी मैं तरीका बता दिया। बहुत से लोग होंगे वो नोट नहीं करेंगे, बोला यार मैंने तिरसठ हज़ार पे लिया है, वो तो मेरा एवरेज तो शो ही नहीं कर रहा है। वो एवरेज शो नहीं करेगा, मैंने क्लियर बोला है। आपको हमेशा ध्यान में रखना, तिरसठ हज़ार का जो भाव लिया उसको तिरसठ हज़ार पाँच सौ पे एग्जिट जाते ही कर देना है। वैसे आप इंट्राडे तो कर ही लेते हो, तो इंट्राडे में भी आप एक दिन में पाँच सौ पॉइंट के मूवमेंट तो पकड़ ही लेते हो। इन एन एवरेज में पकड़ता हूँ, एक दिन के अंदर सिल्वर एक हज़ार का पॉइंट मूवमेंट आराम से करता है, या एक हज़ार पॉइंट नीचे जाएगा या एक हज़ार पॉइंट ऊपर जाएगा, दो ही प्रोबेबिलिटी होगी आपके पास। तो सारे के सारे लाभ तो आपके कभी नहीं फंसेंगे।
कभी ऐसा होगा नहीं कि मार्केट सीधा छः हज़ार था, सॉरी मार्केट सीधा यहाँ पे पैंसठ हज़ार का था और एक ही दिन के अंदर यहाँ पे पचपन हज़ार आ गया। ये कभी दो साल के अंदर, पाँच साल के अंदर एक बार आपको देखने को मिल सकता है। मिलेगा, कोई बात नहीं, आने दो। आपके पास तीन लाख की कैपिटल है, कोई घबराने की जरूरत नहीं। आपके पास एवरेज करने के लिए पैसा है, कोई घबराने की जरूरत नहीं है। लेकिन जिस दिन वो पचपन हज़ार भी आएगा ना, तो दो दिन के अंदर वो अट्ठावन हज़ार भी जाएगा, इतनी भी मैं गारंटी देता हूँ आपको, क्योंकि मार्केट सिल्वर जितना नीचे आता है उतना ऊपर जाता है। लेकिन आपको एक ही डायरेक्शन से काम करना है, ऐसे नहीं कि मार्केट ऊपर गया तो आप सेल पे बैठोगे, ऐसा कभी नहीं करना। आपको ओनली यहाँ पे इस स्ट्रेटजी के साथ ओनली बाय पे ही बैठना है। आपको हमेशा हर गिरावट पे बाय करते ही जाना है, बाय करते ही जाना है, बाय करते ही जाना है, आपको प्रॉफिट मिलेगा, शुअर शॉट मिलेगा। रही बात यहाँ पे आपको प्रॉफिट कितना मिलेगा, मान के चलो एक महीने के अंदर बीस ट्रेडिंग सेशन में पकड़ लेता हूँ, एक दिन के अंदर आप इन एन एवरेज दो लॉट भी एग्जिट करते हो, इन एवरेज दो लॉट भी एग्जिट करते हो और ऊपर वाले लॉट आपको कॉस्ट टू कॉस्ट भी एग्जिट करते हो, तभी भी दो लॉट के पास एक हज़ार रुपये का होता है, तो दो लॉट के ऊपर एक हज़ार रुपये प्रॉफिट, तो यहाँ से आपको आराम से महीने का चालीस हज़ार तक प्रॉफिट आप गेन कर सकते हो। ईजी शुअर शॉट के साथ बता रहा हूँ, कोई रिस्क रिवार्ड नहीं है। आप अच्छे से मैनेजमेंट सही से करोगे तो मैंने कहा यहाँ से फिफ्टी के भी यहाँ से प्रॉफिट निकाल सकते हो। वीकली यहाँ पे आपको दस हज़ार का भी मिल सकता है प्रॉफिट, ठीक है। क्योंकि सिल्वर क्या होता है, पाँच सौ पॉइंट नीचे आएगा तो तुरंत वो पाँच सौ पॉइंट ऊपर भी जाता है। तो यहाँ से इस रिस्क, रिस्क रिवार्ड को मेंटेन करते हुए एकदम फ्री स्टाइल से काम करिए, आपको पैसा शुअर शॉट बनेगा। ये मत करना अभी कि इंट्राडे का पोजीशन लेना है, पाँच सौ पॉइंट मुझे प्रॉफिट मिला है तो चलो अभी इंट्राडे ही कर लेता हूँ, ये कभी नहीं करना। ओवर ट्रेड कभी नहीं करना, आपको एक एक लॉट के साथ ही काम करना है। इसके साथ सिंपल तरीके से काम करिए, पैसा शुअर शॉट देता है। हमेशा सिल्वर ने कभी लॉस नहीं करवाया। आप सही से रूल को फॉलो करोगे तो आपका जेन्युइन तरीके से प्रॉफिट होगा। तो बिल्कुल इस वीडियो के अंदर, बिल्कुल इस वीडियो के अंदर सिल्वर माइक्रो का जो स्ट्रेटजी है बिल्कुल समझ गए होंगे। जो छोटे रिटेल इन्वेस्टर है उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। तो ये स्ट्रेटजी कैसे लगा और इसके ऊपर आपका कोई भी डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट्स करके जरूर पूछिए, उसका मैं जरूर रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। आपको इंट्राडे लेवल चाहिए कमोडिटीज़ मार्केट के ऊपर तो मेरा Telegram channel ज्वाइन कर सकते हो। मैं अपने व्यूवर्स को, अपने सब्सक्राइबर को फ्री ऑफ कॉस्ट नॉलेज और इंट्राडे लेवल शेयर करता रहता हूँ। तो टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मिलते हैं नए वीडियो नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।